हेलो हाय नमस्कार, welcome to my YouTube channel defence update explain by Ajit Nanda. Pension regulation का नया नियम आ गया है जो कि 21 सितंबर 2023 से लागू है। इस नियम में बहुत सारे बदलाव हुए हैं, जिसमें से सबसे मेन दो बदलाव के बारे में हम बताएंगे, जो कि Hypertension, ब्लड प्रेशर और Diabetes, ये दोनों बीमारी में रूल में चेंज हुआ है। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा कि पहले जब Hypertension होता था, ब्लड प्रेशर, उस टाइम में ओनली पीस एरिया में अगर आपको Hypertension हुआ होता था तो उसमें बेनिफिट नहीं मिलता था। फील्ड एरिया में, एनी फील्ड एरिया में, जो फील्ड एरिया में जहाँ पर अलाउंसेस मिलते हैं वहाँ पर अगर आप Hypertension होता है तो वहाँ पर आपको पूरी बेनिफिट लागू हो। फिर बाद में अगर आपको पीस एरिया में भी Hypertension हुआ है और आपको मेडिकल बोर्ड पेंशन नहीं मिला है, तो अगर आप कोर्ट केस करते हैं तो आपको आसानी से जीत जाओगे और आपको मेडिकल बोर्ड पेंशन लागू होता था। ये सारे चीज़ चल रही थी। लेकिन जब नया अभी पेंशन रेगुलेशन निकला तो नए पेंशन रेगुलेशन से जो पुराना रेगुलेशन को रिवाइज करना चाहिए था, कमी पेशी को दूर करना था, और जो कोर्ट ने आ, मतलब ये फील किया कि नहीं, Hypertension जो ब्लड प्रेशर है ये फील्ड के साथ साथ पीस में भी हो सकता है, पीस में भी जवान के ऊपर स्ट्रेस और स्ट्रेन जो है, तनाव कुछ कम नहीं है तो देना चाहिए, कोर्ट ने दिया था। तो इस फैसले को इस रिवाइज रेगुलेशन में इसको अपडेट करना था और Hypertension और ब्लड प्रेशर जो बोलते हैं और दूसरा है Diabetes, ये दोनों को इंक्लूड करना था एक्यूट और एग्रावेटेड में, जिसमें कि मेडिकल बोर्ड पेंशन लागू करना था। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। Hypertension में और सख्ती बढ़ गई है, जिसमें मैं जवानों को होगा भारी नुकसान। तो मैं आपको पढ़ा देता हूँ, ये है हमारा न्यू पेंशन रेगुलेशन इक्कीस सितंबर दो हज़ार तेईस का, जी एम ओ दो हज़ार तेईस का पारा नंबर फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में Hypertension में आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, उन्होंने दिया Hypertension में क्या है, this disease can be either primary और सेकेंडरी, ये प्राइमरी हो सकता है और सेकेंडरी भी हो सकता है। Primary earlier known as essential. Okay, hypertension is the most frequently encountered from the hypertension in the armed force. Primary hypertension is multifactorial in etiology. The most common underlying factor being genetic and lifestyle. बोल रहे हैं कि भाई जो Hypertension होता है वो दो तरह का Hypertension होता है, एक तो प्राइमरी Hypertension, दूसरा होता है सेकेंडरी Hypertension। उसमें जो Hypertension का सबसे ज़्यादा होने का जो चांस है कॉमनली जो फैक्टर होता है जेनेटिक, मतलब वंशानुगत। अगर आपके पापा, दादा, परदादा, नाना, नानी, इनको किसको हुआ होगा Hypertension ब्लड प्रेशर, तो आपको भी होने के चांस है जेनेटिक। और दूसरा होगा लाइफस्टाइल, आपका खान पीन तो रहने का सहन शैल से भी Hypertension होता है, ऐसे बोल रहे हैं इस रूलिंग में। Hence it does not normally merit aggravation due to service condition, तो ये सर्विस कंडीशन की वजह से नहीं होता है। भाई ये कौन सी बात हो गई, Hypertension जेनेटिक होता है और आप खाने पीने से होता है, तो ये एग्रावेटेड नहीं है, तो इसको हम सर्विस के वजह से हो रहा है नहीं हो रहा है, हमने अपने इसमें नए रूल में लिख दिया। भाई जो आपका Army सर्विस है वो पूरी तनाव में जो अंडर प्रेशर में करता है, हाँ, कभी तीन तीन महीना, चार महीना, छः महीना, आठ महीना किसी को छुट्टी नहीं मिलता है, उसके वजह से भी Hypertension होता है, वो तो आपने मेंशन किया ही नहीं है। तो कभी कभार एक्सरसाइज चलती है, कभी हमारा एडम इंस्पेक्शन चलता है, कभी हमारा बीपीटी पीपीटी चलता है, कभी कोर्स कैडर चलता है, कभी ट्रेनिंग चलता है। इस जो कंडीशंस होता है इसमें पूरी छुट्टी रद्द किया जाता है, चाहे घर में कुछ भी हो जाए, और जवान को ज़बरदस्ती ये सारी चीज़ करना पड़ता है। साल में तो ये सारी चीज़ कंपलसरी है, दो बार तो आपको एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा, एडम इंस्पेक्शन तो होगा ही होगा। ऊपर से आपका ये जो छुट्टी का तो आपको है ही है, बीपीटी पीपीटी अगर पास कर पाओगे तो ही जाओगे। ये जो स्ट्रेस और स्ट्रेन अंडर प्रेशर में जो इतना सारे काम करते हैं उसके वजह से तो Hypertension होता है, उसके बारे में तो कहीं रूल में लिखा नहीं गया। और उस चीज़ को मानते हुए कोर्ट ने भी ऑर्डर दिया है, काफ़ी सारे Hypertension पीस एरिया में भी लागू कर दिया है बोर्ड पेंशन, तो इसको लागू करना था, आपने उल्टा बता दिया कि ये आप घर से लेके आए हो जेनेटिक है ना, तो आपका खाने पीने की वजह से है, लाइफस्टाइल तो उतर का, ये तो पूरा गलत है। इसमें हम डिसएग्री करते हैं। जितने भी जवान हैं, इतने लाखों लाखों जवान हैं, Hypertension आज के डेट में कॉमन बीमारी है, और जो फौज के इतना प्रेशर में रहता है उसको तो हो ही जाएगा Hypertension में। अगर आपको उम्र थर्टी से ऊपर है, मान लो थर्टी या थर्टी फाइव से ऊपर है, नाइन्टी से तो हंड्रेड में से मेरे हिसाब से तो सेवेंटी परसेंट लोगों को Hypertension अब देखोगे तो निकलेगा। और ये निकलने का वजह यही है फौज में इतना टेंशन लेके काम करने से, और ऊपर से आपने ऊपर जीरो कर दिया, वो ना इंसाफी है। तो आगे आपको रूलिंग में पढ़ के सुनाते हैं क्या दे रखा है। Attributable in Hypertension may be connected if the onset occurs while serving in HAA हा for the last three continuous month or within three months of the induction after a minimum accident, uh, sorry, uh, minimum, uh, continuous tenure of three months. ये बोल रहा है कि भाई आपको Hypertension को हम एट्रीब्यूटेबल तब मानेंगे, तब मेडिकल बोर्ड पेंशन देंगे जब आप high altitude area H A A हा में रह रहे हो और कम से कम तीन महीना वहाँ रहोगे, फिर ये लागू होगा। नहीं तो जब आप हाई अल्टीट्यूड एरिया में पूरा टर्नओवर काट के आओगे, उसके तीन महीना तक आप जब पीस में जाओगे तब अगर Hypertension निकलेगा तो उसको ही माना जाएगा। उसके बाद क्या दिया है, अ, ओनली उसके aggravation may be examined in case where there is evidence of worsening of the disease due to induction into HA after being diagnosed or during active operation service in board ship for the last three month और सबमरीन फॉर वन मंथ। ये भाई बोल रहे हैं हमारे, अगर आप हम हाई एल्टीट्यूड एरिया में आप वहाँ रह रहे हो या एक्टिव ऑपरेशन कर रहे हो और सर्विस इन बोट शिप, अगर शिप में समुद्र में जा रहे हो for the last three month, इस जगह एरिया में आप तीन महीने से हो या सबमरीन में आप पिछले एक महीने से हो तो ही आपको Hypertension को माना जाएगा एट्रीब्यूटेबल। एग्रावेशन किसी भी कंडीशन में नहीं माना जाएगा क्योंकि ये आपका लाइफस्टाइल और जेनेटिक है। तो ये आपको दे दिया है। इससे पहले क्या था रूलिंग में भी आपको वो भी थोड़ा सुनाना चाहूँगा ताकि आप डिफरेंशिएट कर सको कि पहले क्या था, अभी क्या हुआ, हमारे बीच में क्या डिफरेंस है, क्या नाइंसाफ़ी हुआ और क्या होना था। पिछले जो कंडीशन था Hypertension का, आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन के ऊपर मैंने दिया है, पीछे में दिया था, आ, दिया है Hypertension जो है due to stress and strain of military service, अगर आप if it is occurs while serving in field areas, any type of field area ले लिया, हाँ high altitude area, C I ops area और प्रोलॉन्ग्ड आफ्लोट सर्विस, मतलब अगर प्रोलॉन्ग्ड आफ्लोट सर्विस, अगर सी सर्विस जा रहे हो, समुद्र में कहीं जा रहे हो, हाई एल्टीट्यूड एरिया जा रहे हो, सी आई ऑप्स एरिया जा रहे हो, फील्ड एरिया जा रहे हो, सभी में आपको लागू था। अभी ओनली एक ही रखा, हाँ हाई एल्टीट्यूड एरिया में है तो लागू है, नहीं तो नहीं है। वो भी मिनिमम तीन महीना अगर आप वहाँ रहोगे तो ही लागू है, या तो वहाँ पूरा टर्नओवर काट के आओगे तीन महीने के अंदर दोबारा अगर हो जाता है, मतलब पूरा टर्नओवर मान लो उधर दो साल का टर्नओवर या तीन साल का है, ढाई साल का, दो साल के बाद जब पीस में आते हो, पीस में आने के तीन महीने के अंदर अंदर अगर होगा Hypertension फिर ही आपको माना जाएगा, नहीं तो नहीं माना जाएगा। भाई क्या है ये, पहली रूल रेगुलेशन में आपने फील्ड एरिया सभी को कवर किया था, इसमें एक ही रखा और वो भी गलत था, इसलिए पीस एरिया में कोर्ट ने ऑर्डर दे के दे दिया। अभी रिवाइज में तो आपको सब पीस को और फील्ड को दोनों लाना था, आप अब तो पीस को भी काट दिया, फील्ड में सभी को काट दिया, एक ही को हाई एल्टीट्यूड एरिया को सिर्फ रखा। तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है हर जवान के लिए, चाहे Army को, Airforce का हो या Navy का हो। तो इसके लिए सख्त कदम लेना ज़रूरी है। तो मैं सोचता हूँ कि भाई अगर कोई टीचर है, कोई पटवारी है, कोई क्लर्क है, उनको अगर अपना हक नहीं मिलता, उनको अपना हक छोड़ो दूसरों को कोई भी हक मिलता है, हक मिल जाता है तो तुरंत हड़ताल करते रोड में बैठ जाते हैं। लेकिन एक जवान कहाँ बैठे? जवान को आप रोड में भी नहीं बैठा सकते, ना उसको उसको अधिकार दे सकते हो जो दूसरों को दे रहे हो। ऊपर से अधिकार एक बार आप छीन रहे हो, ये तो नाइंसाफी हो रहा है ना सर। जब अपोजिशन ने इसके ऊपर खिलाफ अब आवाज़ दिया तो आपने बोल दिया कि भाई ये सेंट्रल गवर्नमेंट का डिसीजन नहीं है, ये कमेटी बैठी थी आ, अपना आर्मड फोर्स के तरफ से बड़े बड़े जनरल बैठ के इसको डिसीजन लिया है, ये सही डिसीजन रिवाइज में आप जवान के हित के लिए सुनना चाहिए या उनको नुकसान देने के लिए सोचना चाहिए, ये बताइए सर। तो मैं आप सभी भी जितने Army पर्सन इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको अपील करता हूं, आप जिस भी यूनिट से, रेजिमेंट से हैं, सब सपोर्ट कीजिए। एक हम इसके ग्रीवेंस देंगे, इसके खिलाफ आरटीआई फाइल करेंगे और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्री सबके पास लेटर भेजेंगे कि हमारा कौन सी कौन सी पॉइंट है, कहाँ कहाँ त्रुटि हुआ है, किसको चेंज करने की ज़रूरत है। मैं चाहता हूँ अगर आप हेल्प करोगे, आपको चाहिए आपके हक के लिए, आपके लड़ो, क्योंकि कोई एक सर्विस में जाके आपके आपके हक के लिए जाके रोड में नहीं बैठे, आपको ये करना पड़ेगा। अगर आप नहीं कर सकते तो अनजॉब है, तो मैं आपको अपील करता हूँ कम से कम आप आपकी यूनिट के पाँच दस पंद्रह जितने भी एलएमसी पर्सन है उसका Army number, rank, name, unit और सिग्नेचर करके एक लिस्ट बना के दो, दस पंद्रह बंदे का। हर यूनिट से मेरे पास लिस्ट आएंगे, हर रेजिमेंट से आएंगे, हम हर रिकॉर्ड को देंगे, कमांड को देंगे, Army हेडक्वार्टर देंगे, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को देंगे और हमारा वेलफेयर जो Army वेलफेयर जो सेंटर खुला है वहाँ पर देंगे। और हम अपील करेंगे ये ये पॉइंट में गलत हो रखा है, इसको अमेंड करने के लिए सिफारिश रिक्वेस्ट करना एज पर कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के अंदर रह के बिना वायोलेंस में और जवान के हित के लिए हम ये अपील करेंगे। तो अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो ये हम स्टेप लेंगे आपके लिए। आपको बस आपका नाम, नंबर और सिग्नेचर भेजना है, बाकी उसके लिए जितना भी पैसा खर्चा होगा मैं करने के लिए तैयार हूँ। मुझे आपका बस सपोर्ट चाहिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।